क्रूजर और रेट्रो स्टाइल मोटरसाइकिल बनाने वाली दिग्गज दोपहिया निर्माता रॉयल एनफील्ड ने गोवा में आयोजित मोटोवर्स 2024 के दौरान अपनी मोस्ट अवेटेड स्क्रैम 440 बाइक से पर्दा उठा दिया है। स्क्रैम्बलर स्टाइल वाली यह मोटरसाइकिल कंपनी की पॉपुलर बाइक स्क्रैम 411 का अपडेटेड वर्जन है। नई बाइक में इंजन समेत कई तकनीकी बदलाव किए गए हैं। बता दें, गोवा में आयोजित रॉयल एनफील्ड मोटोवर्स 2024 की आज से शुरुआत हो गई है। यह इवेंट 24 नवंबर तक चलेगा। इस दौरान कंपनी कई नए बाइक्स को अनवील कर सकते हैं। फिलहाल कंपनी ने Royal Enfield Scram 440 को पेश किया है। इस बाइक को अगले साल लॉन्च किया जा सकता है। आइए इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में जानते हैं। Royal Enfield Scram 440 इंजन। नई स्क्रैम 440 में पुरानी बाइक की तुलना में अधिक पावरफुल 433 सीसी का सिंगल सिलेंडर इंजन दिया गया है। यह इंजन छह दो सौ पचास आरपीएम पर 25.4 बीएचपी का पावर और चार शून्य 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 आरपीएम पर चौंतीस एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। इस इंजन के साथ छह स्पीड गियरबॉक्स को जोड़ा गया है। स्क्रैम 440 डिजाइन और खासियत। Royal Enfield Scram 440 का डिजाइन पुरानी स्क्रैम 411 से मिलता जुलता है। इस बाइक का लुक काफी बोल्ड और अग्रेसिव है। इसका नया ग्राफिक्स बाइकों को काफी आकर्षक बनाती है। बेहतर राइडिंग के लिए नई स्क्रैम 440 में फ्रंट में 41 मिमी टेलीस्कोपिक फोक और रियर में मोनोशॉक सस्पेंशन दिया है। जहां तक ब्रेकिंग की बात है तो रॉयल एनफील्ड में डिस्क ब्रेक के साथ ड्यूल चैनल स्विचेबल एब्स की सुविधा मिलती है। डायमेंशन और फीचर्स। नई Royal Enfield Scram 440 में लेड हेडलाइट और टेल लाइट दिए गए हैं। इसके अलावा यूएसबी चार्जर के साथ सेमी डिजिटल क्लस्टर दिया गया है। साथ ही इसमें आरआई का ट्रिपर पॉड नेविगेशन की भी सुविधा मिलती है। इस बाइक की लंबाई दो एक छः पाँच एम एम, चौड़ाई 840 एम एम और ऊंचाई एक एक सात शून्य एम एम है। नई स्क्रैम 440 में 200 एम एम का बेहतरीन ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, जिससे कि ऑफ-रोडिंग और आसान हो जाएगा। इसका कर्ब वेट एक सौ छियानवे के जी है और 15 लीटर का फ्यूल टैंक मिलता है।